दिल्ली शहर में तड़कुमल नाम का एक बेहद गुस्से वाला आदमी रहता था। एक बार गुस्सा होने पर तड़कुमल क्या करेगा ये कोई नहीं कह सकता था। ऐसे ही एक दिन इस तड़कुमल को अपनी पत्नी पर गुस्सा आया।
क्यों मोगरा? मैंने कितनी बार तुमसे कहा है कि मुझे सब्ज़ी में कम नमक पसंद नहीं है आ?
रुकिए, अभी डाल देती हूँ सब्जी में नमक।
इतना नमक? क्यों मुझे मारने की सोच रही हो क्या?
आ, आ, मैं थोड़ी सी सब्जी डाल देती हूँ।
अरे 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 और ये चपाती तो बिल्कुल कड़क है इससे तो मेरे दांत टूट जाएँगे। कौन जाने कहाँ से ऐसी पत्नी मिली है?
आ, अरे पर आ,
अ, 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 कितनी बार मैंने तुमसे कहा है कि मुझे भोजन में अन्न के सिवा और कुछ भी पसंद नहीं है अब इसमें बाल कहाँ से आया?
आ, नहीं जी, गलती से आ गया होगा, दोबारा मुझसे ऐसी गलती नहीं होगी।
दोबारा ऐसी गलती हुई ना तो नाई के पास तुम्हारे सर से सारे बाल कटवा दूँगा। फिर देखता हूँ भोजन में बाल कैसे आते हैं।
पत्नी को इतना धमकाने के बाद भी एक दिन जो होना था वही हुआ। तड़कुमल के भोजन में फिर से बाल आया। जी वो गलती से आया होगा, मैं अभी पहले ही बाल बना लेती हूँ।
उठ अभी के अभी उठ और नाई को यहाँ बुला के ला।
नहीं नहीं जी नहीं, मैं मैं नहीं, अब अब ऐसा नहीं होगा। मेरे बाल मत कटवाइए, मेरे बाल मत कटवाइए।
अच्छा पिछली बार भी तुमने यही कहा था पर फिर से आया ना बाल। अब सजा नहीं मिलेगी तब तक तुम नहीं सुधरोगी। चलो निकलो यहाँ से।
सुनिए। पति के सामने अपनी एक भी चलने वाली नहीं, ये समझते ही मोगरा ने नाई के घर का रास्ता लिया। फिर उसे सारी बातें बताईं। ये सुनकर नाई बोला,
हम्म। दीदी, आपके पति के सामने मेरा बस चलना मुश्किल है। अ, हम एक काम करते हैं, हम चलते हैं Birbal के पास और देखते हैं कोई इलाज मिलता है क्या।
फिर मोगरा और नाई Birbal से मिले। उन्हें सारी बात बताने पर Birbal ने कहा,
हम्म। हम्म हम्म। अब जैसा मैं बताऊँ वैसा ही करना।
तड़कुमल जी, ओ तड़कुमल जी, चलिए जल्दी चलिए।
कौन है? अरे नहीं तुम और मोगरा कहाँ है?
जी दीदी को स्नान करने भिजवाया है, उसके बगैर ठीक से बाल काट नहीं सकते ना।
<laughs> ये अच्छा किया तुमने हा? <laughs>
तो अब आप भी एक काम कीजिए ना, ये विष लीजिए और फटाक से पी जाइए।
ये ये विष ये, ये मुझे क्यों पीना होगा?
हाँ? अजी आपकी पत्नी के बाल जो काटने हैं ना।
हाँ तो?
अरे तो तो क्या, आप मरे बिना मैं ऐसा कैसे कर सकता हूँ? हमारे धर्म में ही वैसा कहा गया है। चलिए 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 चलिए, फटाफट निपट लीजिए, जल्दी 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 जल्दी। मैंने चार कंधा देने वाले और एक मटका पकड़ने वाले को बुलाने भेजा है। हाँ, वहाँ शमशान में चीता भी तैयार होगी। अब तो गांव के सारे लोग भी जमा हो जाएंगे वहाँ। जल्दी कीजिए, लीजिए लीजिए, ये विष पीजिए।
नहीं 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 भैया नहीं।
अरे नहीं क्या, ले लो जल्दी। Birbal जी ने ये विष खास करके आपके लिए भिजवाया है। तो फिर क्या, हाँ, बड़े ठाट से आपकी अंतिम यात्रा निकलने वाली है। आप अपने धर्म का इतना आदर करते हैं, इसलिए खुद बादशाह भी अंतिम यात्रा में शामिल होने वाले हैं। अरे बहुत ही नसीब वाले हैं आप तो तड़कुमल जी।
नहीं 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 भैया, अरे मुझसे भूल हो गई, इतनी भारी सजा मत दो मुझे।
फिर आप भी आपकी पत्नी को कितनी भारी सजा दे रहे थे तड़कुमल जी।
आ सच है आपकी बात, हम भूल हो गई, सचमुच भूल हो गई। गुस्से के कारण मैं तो अंधा हो गया था। अच्छा हुआ आपने मेरी आंखें खोल दी।
<laughs> अजी मैं कौन आपकी आंखें खोलने वाला, ये काम तो है चतुर Birbal जी का। <laughs>
हा, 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 हा,
सरकार, आप ये क्या कर रहे हैं?
मूर्ख, देख नहीं सकते मैं Birbal को मार रहा हूं।
<laughs> पर ये तो सिर्फ एक पुतला ही है। <laughs>
अरे पुतला भी तो Birbal का ही है ना।
हाँ।
यहाँ वो कहाँ अपनी चालाकी दिखा पाएगा? चुपचाप खा रहा है ना मार।
अ, नहीं, आपकी बात तो सही है, पर इस पुतले को मारकर आप थोड़ी ना वजीर बन सकते हैं, हाँ? <laughs>
चुप! इस तरह हंसने की बजाय कुछ सोचो तुम लोग, कुछ सोचो। उस Birbal की जगह मेरी पसंदगी कैसे हो सकती है, इसका विचार करो।
हाँ, विचार करना होगा, विचार करना होगा।
वो तो है, सोचना पड़ेगा। ये कैसे?
आई <laughs> आई आई बात दिमाग में।
हाँ? अरे तो बताओ ना, क्या बात आई दिमाग में?
हाँ हाँ बता रहा हूँ, पर पहले आप बताइए कि अपने शहर में सबसे ख्यातनाम और विद्वान व्यक्ति कौन है?
हाँ?
अरे सबसे ख्यातनाम यानी अपने शेर खान।
हम्म, नहीं, शेर खान से भी ख्यातनाम यानी Birbal.
<laughs>
हाँ?
और और Birbal से ख्यात नाम जिसे सब पहचानते हैं।
<laughs> अपने अकबर बादशाह।
अरे अरे कोई इसका मुँह बंद करवाओ। बात किसकी चल रही है और ये बात किसकी कर रहा है?
<laughs> सच पूछो तो अपने शहर में सबसे ख्यातनाम व्यक्ति यानी हसन नाई है। सब उसे पहचानते हैं।
अरे वाह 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 वाह। बोलो कौन है वो?
कौन हो सकता है ऐसा?
बोलो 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 तो सही हाँ।
पता नहीं, तुम बताओ। अरे
<laughs> ऐसा कोई यानी तानसेन।
हम्म शाबाश। तानसेन ही। शेर खान जी तानसेन ही आपकी मदद कर सकते हैं।
वो कैसे भाई?
हाँ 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 खान साहब आप हर बार बादशाह के सामने वज़ीर बनने के लिए जिद करते हैं ठीक है? और हर बार Birbal की जीत होती है।
हाँ मैं जानता हूँ। बार बार क्यों मुझे याद दिलाते हो वो?
अ, नहीं इस बार आप वज़ीर बनने के लिए तानसेन जी को आगे करें तो?
पर इससे होगा क्या?
आहा तानसेन जी की विद्वत्ता Birbal से भी श्रेष्ठ है और वे विख्यात भी हैं। अगर आप उन्हें वज़ीर बनाने को कहेंगे तो बादशाह के लिए मना करना मुश्किल होगा।
वाह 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 वाह! इसी कारण Birbal आराम से वज़ीर की गद्दी से टल जाएँगे।
हाँ, यानी लाठी भी मरेगी और सांप भी नहीं टूटेगा।
<laughs> तरकीब अच्छी है। चलो काम पर लग जाते हैं।
सा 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 रे ग म सा सा।
सा रे एस रे गा पा ह हे, हे, हे।
अरे शेर खान आप?
जी तानसेन जी, मैं सोचा आप जैसे महान संगीतकार से कला की थोड़ी सी उपासना की जाए।
मैं कैसा महान शेर खान? प्रभु ने कला दी है। मैं तो सिर्फ़ उस कला का एक पुजारी हूँ।
नहीं तानसेन जी, आप सचमुच महान हैं। इस दुनिया के अनगिनत लोग आपकी कला के भक्त हैं, रसिक हैं।
हाँ कला की उपासना की तो सिद्धि प्रसिद्धि अपने आप चली आती है।
वाह वाह वाह, कितने ऊँचे ख्याल हैं, कैसी महान विद्वत्ता है आपके पास। पर एक बात को देखते हुए बड़ा दुख होता है, दिल में मानो कांटा चुभता है।
आ, कोई गलती हुई क्या मुझसे?
नहीं नहीं, कैसी बात कर रहे हैं तानसेन जी, अजी गलती आपकी नहीं, हमारी है।
म, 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 मतलब?
आप जैसी महान व्यक्ति अपने राज्य में होते हुए भी वो Birbal
क्या Birbal? वो तो बहुत ही विद्वान है।
छोड़िए, कहाँ का विद्वान और कैसी बात। चतुराई से बोलने से और नई नई युक्तियों से कोई विद्वान नहीं बन जाता। तानसेन जी, Birbal तो प्रसिद्धि और पैसे दोनों पर हाथ रखकर बैठा है।
अब अब आप कहना क्या चाहते हैं?
हम तो इतना ही कहना चाहते हैं कि इस राज्य के वजीर आप ही बने।
क्या मैं और वजीर?
जी हाँ।
जनाब, मेरी दुनिया तो संगीत की है, वो काम मुझे कैसे जमेगा? अलावा मेरा वजीर बनना बादशाह को भी पसंद होना चाहिए ना।
आप इतने महान हैं, गुणवान हैं। अगर आप वजीर बने तो आपको आपकी कला संभालने के लिए, बढ़ाने के लिए कई नए मौके मिल सकते हैं। आप वजीर बने, ये सिर्फ हमारी ही नहीं बल्कि कई देश के लोगों की ख्वाहिश है। बादशाह के सामने आपका नाम रखा गया तो उन्हें एक बार नहीं दस बार सोचना पड़ेगा।
अब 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 अब, अब ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है। आप कह रहे हैं तो पूछ लेता हूं बादशाह से।
दूसरे दिन तानसेन ने दरबार में अकबर से कहा,
आहा, अब बादशाह सलामत, प्रणाम करता हूं।
बताइए तानसेन जी, आज कैसे याद आ गई हमारी?
जहां अपना, आप तो जानते ही हैं कि मैं एक महान संगीतकार हूं।
हम्म।
दुनिया में कई लोग मेरी कला के दीवाने हैं।
हाँ तानसेन जी, आप महान हैं, तभी तो मेरे दरबार में नौ रत्नों में से एक हैं।
नहीं, इस दरबार में विद्वत्ता के हिसाब से मैं सबसे महान और विख्यात हूं। तो तो इस इस राज्य का वजीर मुझे होना चाहिए, ऐसी कई देश के लोगों की इच्छा है। क्यों, ठीक है ना शेर खान जी?
शेर खान का नाम आते ही Birbal को वजीर की गद्दी से दूर करने की ये शेर खान की कोई नई चाल है, ये बात अकबर समझ गए। तुरंत उन्होंने एक सेवक के कानों में कुछ कहा। सेवक के जाने पर अकबर ने कहा,
हम्म, ठीक है। तानसेन की विद्वत्ता Birbal से जरूर श्रेष्ठ है। वो अगर इस राज्य के वजीर बने तो वो अपना ही सम्मान होगा।
मैंने कहा था
कैसे पता चलेगा?
बादशाह मना ही नहीं कर सकते।
लेकिन Birbal हाल में वजीर हैं, उनको इतनी आसानी से दूर करना संभव नहीं है।
तो क्या किया जाए जहांपना?
हम्म हम्म बता रहा हूं। Birbal और तानसेन,
जी जहांपनाह,
जी जहांपनाह,
आप ये खत लेकर ईरान के बादशाह के पास जाइए। आप दोनों में से जो भी इस खत का जवाब लाएगा वो इस राज्य का वजीर बनेगा। मंजूर?
मंजूर है जहांपनाह।
मंजूर है जहांपनाह।
<laughs> बस इतनी सी बात है ना, अभी जाता हूं और जवाब लेकर आता हूं।
बादशाह सलामत, बाहर दो लोग आए हैं। कहते हैं दिल्ली के बादशाह ने उन्हें यहाँ कुछ काम से भिजवाया है।
हाजिर किया जाए।
Birbal और तानसेन ईरान के बादशाह समक्ष हाजिर हुए।
बादशाह सलामत, हमें दिल्ली के अकबर बादशाह ने भेजा है। उन्होंने इस खत का जवाब मांगा है।
हम्म हम्म ये सब क्या बात है?
बादशाह सलामत, सीधी सी बात है, ये तो एक खत है। उन्होंने इस खत का जवाब मांगा है, बस वो आप मुझे दे दीजिए।
इस खत में तो खत लेकर आने वाले का शिरच्छेद किया जाए ऐसा लिखा है।
आ, अ, अ,
शिरच्छेद का नाम सुनते ही तानसेन हक्का बक्का रह गया, पसीने से लथपथ हो गया। Birbal भी दंग रह गया।
देखो, हकीकत में तुमने क्या किया है और तुम्हारा सर क्यों काटा जाए ये मुझे मालूम नहीं है, पर राजधर्म का हुक्म समझकर मुझे तुम्हारे सर कटवाने ही होंगे। नदीफ, कल सुबह होते ही इनका सर कलम कर दिया जाए, तब तक इन्हें बंदी बनाकर रखा जाए।
जो हुक्म।
अब, अब Birbal जी कुछ कीजिए और मुझे म, म, मतलब हम दोनों को इस संकट से बचाइए।
हम्म हम्म
आप इतने बुद्धिमान हैं, आप जरूर कुछ ना कुछ सोच सकेंगे। मुझे नहीं बनना है वजीर, फिर कभी उनकी बातों में नहीं आऊंगा।
छोड़िए भी तानसेन जी, कभी-कभी होता है ऐसा। कल जैसा मैं बताऊं वैसा ही करना।
ठीक है।
ठहरो,
क्या हुआ?
अम, अम, कुछ नहीं कुछ नहीं।
रुकिए।
अब क्या हुआ?
कुछ नहीं कुछ नहीं। पहले मेरा शिरच्छेद करो।
नहीं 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 नहीं। पहले मेरा शिरच्छेद करो।
नहीं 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 पहले मेरा।
नहीं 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 मेरा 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 मेरा।
नहीं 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 पहले मेरा।
नहीं नहीं मेरा।
ठहरो ठहरो।
देखिए मेरी बात सुनिए।
आ?
तुम्हारा क्या करना है वो बादशाह ही बताएँगे।
ठीक है।
ठीक है। मैंने जो कहा था वो बराबर से याद है कि नहीं?
हाँ सब याद है।
बराबर।
हाँ जी।
हम्म ये क्या हो रहा है?
बादशाह सलामत आपने हमें आखिरी ख्वाहिश के बारे में तो नहीं पूछा।
क्या ख्वाहिश है तुम्हारी?
इससे पहले मेरा शिरच्छेद किया जाए।
हम्म और तुम्हारी क्या ख्वाहिश है?
मेरे बाद इसका शिरच्छेद किया जाए
क्या?
जी बादशाह सलामत इससे पहले मेरा।
और उससे भी पहले मेरा शिरच्छेद।
तो इससे पहले से पहले मेरा।
नहीं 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 इससे पहले से पहले से पहले मेरा। हाँ नहीं नहीं
ठहरो ठहरो
नहीं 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 इससे पहले
इससे पहले मेरा।
ठहरो।
जी।
अब ये कौन सी नई गड़बड़ है? तुम दोनों पहले सर कटवाने के लिए इतने उतावले क्यों हो?
नहीं वो हम नहीं बता सकते पर अम, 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 इतना तो ज़रूर बता सकते हैं कि मतलब कि नहीं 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 पहले मेरा ही शिरच्छेद किया जाए हाँ।
नहीं, पहले वजह बताओ, तब तक मैं किसी का भी सर नहीं कटने दूँगा।
आ?
अब अब, अब ठीक है ठीक है बताता हूँ। अब पर पहले हमारे हाथ तो खुलवाइए।
ठीक है, खोल दो इनके हाथ।
जी शुक्रिया।
आ, आ, आ,
हाँ हाँ हाँ। बादशाह सलामत हम दोनों ही बिल्कुल निर्दोष हैं और आपके द्वारा हमारा शिरच्छेद हो ऐसी हमारे बादशाह की ख्वाहिश है।
ऐसी कैसी ख्वाहिश?
जी बादशाह सलामत अजीब सी है लेकिन फिर भी ये सत्य है।
हुजूर हमारे जहांपना आपका राज्य जीतना चाहते हैं पर आप पापी अन्यायी अत्याचारी और बड़े ही कपटी नहीं है ना नहीं है।
क्या कहा?
आप तो बड़े पाक ब, ब, पाक पाक और
हाँ हाँ पाक बड़े पवित्र और इसलिए क्या है कि आपका राज्य जीतने में हमारे जहांपना को मुश्किलें पैदा हो रही है ना।
हम्म
एक बड़े ज्योतिषी ने उन्हें बताया है कि किसी भी दो बेगुनाह इंसानों की यदि आपने हत्या की तो वे बड़ी आसानी से इस राज्य को जीत पाएँगे जनाब।
जी और आप उनके बंदी बनेंगे।
हाँ।
हमारे बादशाह बहुत ही महत्वाकांक्षी हैं हाँ।
हाँ।
बादशाह सलामत, पर ये दोनों पहले मरने के लिए क्यों झगड़ रहे थे?
वो ऐसा है जहांपनाह कि यहाँ के लिए निकलने से पहले हमारे गुरुजी ने कहा था कि तुम दोनों में से जो पहले मरेगा वो इस राज्य का राजा बनेगा और जो बाद में मरेगा वो उसका वजीर। और मैं राजा बनना चाहता हूँ बादशाह सलामत आप
नहीं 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 मुझे राजा बनना है।
ठहरो।
ठहरो, तुम्हारा बादशाह मेरे खिलाफ ऐसा कपट खेल रहा है। चलो अभी इसी वक्त तुम निकलो और उसे बता दो कि मुझ जैसे पाक बादशाह की सल्तनत जीतना इतना आसान नहीं है, समझे? चलो निकलो।
आप पर बादशाह सलामत हमारा शिरच्छेद ऐसा है तो पहले इसका ही कर दीजिए ना।
अब प, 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 बादशाह सलामत हमारा शिरच्छेद ऐसा है तो पहला इसका ही कीजिए ना।
मैंने कहा ना निकलो यहाँ से।
हाँ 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 हाँ।
हाँ ठीक है, चलो चलो चलो।
जहाँ अपना इस राज्य का वज़ीर बनने के लिए Birbal ही सर्वश्रेष्ठ हैं। मैं इसके लायक नहीं हूँ।
आ, पर आखिर ऐसा हुआ क्या?
बुद्धि श्रेष्ठ, आप तो सर्वज्ञानी हैं। वहाँ क्या हुआ इस बात का पता तो आपको अब तक चल ही गया होगा।
आ, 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 हाँ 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 जानता हूँ, सब जानता हूँ मैं।
एक दिन अकबर बादशाह Birbal पर बेहद गुस्सा हुए। उन्होंने कहा,
ये क्या हो रहा है Birbal? तुमने हमारी बेगम को गला ठीक करने की दवाई दी और उससे गला ठीक होने के बजाय और भी खराब हो गया। सुना कितना बेसुरा गा रही है वो। अरे पहले उसे चुप करवाओ या कम से कम अंदर ले जाओ।
सरकार, मेरे हिसाब से जो सबसे बढ़िया दवाई थी वही मैंने उनको दी है। कभी कभी किसी को किसी दवाई का फ़ायदा नहीं होता है।
पर यह पहले ही बताना चाहिए था ना। भाई बादशाह की बेगम साहिबा का गला कोई प्रयोग करने का ठिकाना लगता है क्या तुम्हें?
और तुम्हारी इस गलती की सजा अपने बादशाह को भुगतनी पड़ रही है। आलमपनाह, Birbal जी को उनकी गलती की सजा मिलनी ही चाहिए।
ठीक है हुजूर, मुझे अपनी गलती कबूल है।
सिर्फ़ कबूल करने से नहीं चलेगा, सजा भी मिलनी चाहिए।
शेर खान सही कह रहे हैं Birbal, तुम्हें सजा मिलनी ही चाहिए। हम्म, क्या सजा दी जाए तुम्हें?
वो मैं कैसे कहूँ? और मुझ पर आरोप आपने ही रखा है। इसलिए आप बादशाह होते हुए भी मुझे क्या सजा दी जाए इस बात का निर्णय आप नहीं कर सकते हुजूर।
हम्म, तुम्हारी बात भी सही है। तो फिर अब
सरकार, आपको कोई ऐतराज ना हो तो मैं इस मामले का इंसाफ करता हूँ।
जहाँ पनाह, अगर ज़रूरत पड़ जाए तो मैं भी हूँ ना इनकी मदद के लिए।
हम्म, नहीं नहीं, इस दरबार में पहले से ही Birbal से नाराज़ हों ऐसे कई लोग हो सकते हैं। इसी कारण इस मामले का इंसाफ पारदर्शक होना ज़रूरी है, वरना Birbal को अन्याय होगा।
तो कौन करेगा इसका इंसाफ?
वो तो Birbal ही बताएगा।
पर वो तो उसकी तरफदारी करने वालों को ही पसंद करेगा।
याद रखो, आज तक Birbal ने सबका सही इंसाफ किया है। इंसाफ की सही कीमत वो जानता है, इसलिए उसे सजा कौन देगा ये भी वो ही तय करेगा। बताओ Birbal, इस काम के लिए तुम किसे चुनना चाहोगे?
अगर आप कह रहे हैं तो अपने शहर बाहर की बस्ती में गरीब भिखारी दीन दुखी लोग रहते हैं, मुझे अपना न्याय उन लोगों से करवाना अच्छा लगेगा।
क्या?
पर वो लोग तो अनपढ़ हैं, वो क्या इंसाफ करेंगे?
सरकार वे अनपढ़ भले ही हो पर बुद्धिहीन नहीं है शेर खान जी। हाँ? न्याय करने के लिए कोई पुस्तक पढ़ने की आवश्यकता नहीं है। आपको ऐतराज न हो तो
ठीक है Birbal, तुम कह रहे हो तो वो लोग ही तुम्हें सजा फरमाएंगे। जाओ ले आओ उन्हें।
अरे चलो चलो फटाफट चलो, बादशाह इंतजार कर रहे होंगे।
क्या पता अभी हमें क्या क्यों बुलाया है, कुछ पता नहीं मालूम नहीं। लेकिन ए भाई, अरे ये देखो, उसने पूरे कपड़े पहने हैं, देखो।
अरे देख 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 देख, पाँव में जूते भी है।
अरे ये किसने दिया तुम्हें?
ए, चुपचाप सामने देखो।
क्या तुम जानते हो तुम्हें यहाँ क्यों बुलाया गया है?
जी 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 नहीं नहीं मालिक, पता नहीं क्यों बुलाया हमें, प, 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 पर हमने तो कुछ भी नहीं किया है सरकार। बादशाह सलामत।
जी सरकार, हमें छोड़ दीजिए सरकार, हम निर्दोष हैं।
तुम लोगों को यहाँ कोई सजा भुगतने नहीं लाया गया है, पर तुम्हें Birbal को सजा फरमाने के लिए बुलाया गया है।
अजय जी मालिक, पर ऐसा क्यों कह रहे हैं? हमने क्या अपराध किया है? हमें ऐसी सजा दे रहे हैं। अजी Birbal जी तो बहुत ही बड़े हैं, उनका बहुत नाम सुना है हमने।
हाँ, सुना है उनका न्याय हमें करना है, मतलब सूरज का न्याय काजल करे ऐसा हुआ।
हाँ ठीक कह रहे हो
सरकार।
पर Birbal का इंसाफ तुम करो, ऐसी Birbal की ही मर्जी है।
हाँ?
तो उसकी मर्जी और मेरा हुक्म, तुम्हें इसे सजा फरमानी ही होगी।
आ, प, प, पर बादशाह सलामत, इन्होंने किया क्या है वैसे?
क्या, क्या किया है मालिक?
किया क्या
Birbal द्वारा किए गए अपराध की बात बादशाह ने उन तीनों को बताई और कहा,
अब तुम तीनों बातचीत करके तय करो कि क्या सजा दी जाए। तुम्हारा इंसाफ इसके लिए बंधनकारक होगा।
फिर तीनों अपने आप में चर्चा करने लगे।
नहीं लेकिन समझ में नहीं आ रहा, लेकिन हमारे पल्ले कैसे है, हम कैसे खर्च करेंगे उसके?
हाँ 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 बराबर है। हाँ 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 मालिक हाँ लेकिन हम हाँ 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 बोलो बोलो।
वो उसके लिए भी कुछ वो अलग से होता है ना। हाँ सुनो सुनो, मेरा कहना यह है कि अब बादशाह का आदेश है तो Birbal को बहुत बड़ी सजा तो अपने को देने ही पड़ेगी।
हाँ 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 हाँ
हाँ
हाँ।
बादशाह ने उसे आज तक बहुत मोहरे दिए तो उसे पूरे पचास मोहरों का दंड थोप देते हैं।
हाँ। अरे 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 ये कैसी बात कर रहे हो तुम?
हाँ।
हाँ? अरे कितना भी बड़ा अमीर क्यों ना हो, वजीर हो, लेकिन इंसान तो पहले है ना।
हाँ बराबर है।
और तो फिर इतना बड़ा दंड कब भर पाएगा वो?
हाँ।
उसके बदले हम उसे उसे पच्चीस मोहरों का दंड करते हैं।
हाँ
हाँ चलेगा
पूरी
हाँ हाँ।
चलेगा।
ज़िंदगी भर भरता रहेगा वो।
हाँ ठीक है ठीक है।
हाँ सही है। अरे लेकिन क्यों उसके बीवी बच्चों का शाप मोल लेते हो?
हाँ?
अरे मैं मैं, मैं क्या बोल रहा
हाँ
हाँ क्या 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 क्या?
हूँ, पाँच मोहरे भी उसके लिए बहुत हो जाएँगे, जिंदगी भर हमें याद करता रहेगा वो।
बोलो बोलो बोलो। हाँ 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 यही ठीक रहेगा।
हाँ ठीक कहा ठीक
चलो
हाँ यही ठीक है, यही
कहा।
चलो चलो।
सही रहेगा। चलो बादशाह सलामत को बताते हैं, अभी अभी बताना पड़ेगा।
बादशाह को बताते हैं। हाँ बादशाह
अब बादशाह
बादशाह सलामत
सलामत।
सलामत, और बादशाह सलामत,
हाँ हमने तय किया है कि
बादशाह सलामत।
आ, हम बादशाह सलामत पूरे हालात के बारे में सोचकर Birbal को दंड करने का हमने तय किया है, और वो ये है।
बताओ तो कितना दंड भरना होगा उसे?
आ,
सरकार अब Birbal जी को पूरा पाँच मोहरों का दंड भरना होगा।
जी हाँ, पाँच
हाँ पाँच।
हाँ हाँ मालिक पाँच।
पाँच पूरे पाँच।
और अगर ये उनको एक साथ भरना मुश्किल लगता हो तो उन्हें किश्तों में चुकाना होगा। हाँ हाँ
हाँ बराबर है ये ठीक है।
हाँ ये ठीक है, ये बराबर है, ये
हाँ हाँ
हाँ
बराबर है, बराबर है,
ये
ये चलेगा।
ये बिल्कुल सही है।
बराबर है।
हाँ।
इन तीनों का फरमाया हुआ पाँच मोहर का दंड Birbal जी के लिए अत्यंत मामूली था। ये सुनकर अकबर को बेहद आश्चर्य हुआ और आखिर Birbal ने अपना तटस्थ न्याय करवाने के लिए आजमाई हुई युक्ति की अकबर ने तहे दिल से तारीफ की। एक बार एक गरीब ब्राह्मण किसी समृद्ध घर का दरवाजा खटखटाते हुए बोला,
कोई है घर में?
आप कौन हैं? मैंने पहचाना नहीं आपको।
यजमान, मैं एक प्रवासी हूँ। काशी यात्रा के लिए निकला हूँ। आज संध्या समय होते होते आपके शहर पहुँचा हूँ तो कृपया आप आज की रात मुझे आपके घर में आसरा दीजिए। सुबह होते ही मैं अपनी मंजिल की ओर निकल पड़ूँगा।
इस गरीब ब्राह्मण की बात सुनकर यजमान को दया आई। वो तुरंत ही बोला,
अरे आइए ना, आइए भूदेव आइए, मुझे कोई तकलीफ नहीं है। मुझे आपकी सेवा करने का मौका मिल रहा है, यही मेरा सौभाग्य है।
वाह, कितने उदार हैं आप। आपकी सातों पीढ़ी का कल्याण हो।
यजमान ने ब्राह्मण को अपने घर में आसरा दिया, उसे पेट भर भोजन करवाया और सोने के लिए अलग कमरा भी दिया। दिन भर के प्रवास से थके हुए ब्राह्मण को जल्द ही नींद आ गई। उन दिनों दिल्ली में चोरियाँ बहुत ही बढ़ गई थीं। सरकार ने रात के समय पहरा देने वालों की संख्या भी बढ़ा दी थी।
जागते रहो, जागते रहो, जागते रहो, जागते रहो।
दुर्भाग्य से उन्हीं पहरेदार सिपाहियों में से एक सिपाही खुद भी चोरी करता था और चोरी का माल अपने घर ले जाता था। यजमान ने ब्राह्मण को जो कमरा सोने के लिए दिया था, उसी कमरे की दीवार उस चोर ने कुदाली से तोड़ दी और अंदर की पड़ी हुई एक बंद संदूक की ओर उसने कदम बढ़ाए। सिपाही ने संदूक खोलकर देखा तो उसमें कीमती जवाहरात थे। वो तुरंत ही संदूक लेकर निकल पड़ा। जाते जाते उस सिपाही का पांव उसी कमरे में सोए हुए ब्राह्मण को लगा। ब्राह्मण ने तो उस चोर का पांव पकड़ लिया और चिल्लाने लगा, चोर चोर। तब वो चोर ब्राह्मण से कहने लगा,
छोड़ो, छोड़ो, मेरा पाँव छोड़ो वरना।
नहीं नहीं नहीं, मैंने यजमान का नमक खाया है। उनका संकट मेरा संकट है। मैं तुम्हें भागने नहीं दूँगा। दौड़ो दौड़ो दौड़ो।
ब्राह्मण की बातों से चोर समझ गया कि वो ब्राह्मण इस घर में मेहमान है। उसने ब्राह्मण को प्रलोभन दिखाते हुए कहा,
इस संदूक में बहुत सारे गहने हैं, बाहर चलकर हम इसे आधा आधा बांट लेते हैं।
नहीं नहीं, ऐसी बेईमानी करना मेरे लिए संभव नहीं है। और तुमने तो सिपाही की वर्दी पहन रखी है और तुम ही इस तरह चोरी करते हो।
अब यह चोरी अपने सर पर ही आएगी। इस बात का पता चलने पर उसने जोर जोर से चिल्लाना शुरू कर दिया।
अरे सेठ जी, ओ सेठ जी, आप ही का ये अतिथि दीवार फोड़कर संदूक लेकर भाग रहा है।
हाँ?
मैंने उसे पकड़ लिया है।
कमरे से आती हुई आवाज सुनकर यजमान वहां आ पहुंचा। तब सिपाही ने संदूक नीचे रखकर ब्राह्मण को पकड़ लिया। यजमान को देखते ही सिपाही ने कहा,
सेठ जी, ये देखिए आपका चोर, ये संदूक लेकर भाग रहा था, मैंने उसे पकड़ लिया है।
अरे नहीं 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 यजमान, ये झूठ बोल रहा है। उल्टा वही चोरी कर रहा था, मैंने उसे पकड़ा है।
यजमान को ब्राह्मण की बात का भरोसा नहीं हो रहा था। उन्हें लगा कि ये ब्राह्मण मन में कपट लिए अपने घर में घुसा है और मौका मिलते ही चोरी की है। वो बोला,
अरे मैंने तुम पर दया की, उसका ये फल दिया तुमने। अब तो तुम्हारा क्या किया जाए ये बादशाह ही तय करेंगे।
दूसरे दिन यजमान सेठ जी ब्राह्मण और सिपाही के साथ अकबर के दरबार में आए। उन्होंने बादशाह अकबर को रात को घटी हुई सारी बातें बताईं। तब बादशाह ने Birbal से कहा,
Birbal, अब इसका फैसला तुम ही करो।
जी हुजूर। अब बताओ कि ये भूदेव कौन है और आपके घर कैसे पहुँचे?
मैं एक प्रवासी हूँ, काशी यात्रा को निकला हूँ।
अजी इनकी विनती सुनकर मैंने इन्हें आसरा दिया, पर
नहीं महाराज, इस सिपाही ने दीवार तोड़ी और वही संदूक लेकर भाग रहा था।
ये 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 झूठ बोल रहा है, चोरी इसी ने की है।
ये चर्चा जोर शोर से चल रही थी, तभी दूसरे एक सिपाही ने आकर कहा,
जहां अपना मुझे माफ कीजिए, मैं आपकी कार्रवाई में बीच में आ रहा हूं, पर जहां अपना मेरा काम ही ऐसा है।
बोलो।
जहां अपना मेरा बेटा और मैं गांव के बाहर हनुमान मंदिर गए थे। दर्शन करके हम दोनों बाहर आ रहे थे, तभी बच्चा मूर्छित हो गया और जमीन पर गिर पड़ा। जहां अपना मैं डर गया हूं, उसे उठाकर लाने की हिम्मत मुझमें नहीं है। कृपया आप दो आदमी भिजवाइए।
तुम अपने बेटे की चिंता मत करो, उसका बंदोबस्त मैं करता हूं। तुम्हें यहां एक खास जिम्मेदारी निभानी है, इसलिए तुम वहां मत जाना। तुम दोनों हनुमान मंदिर जाकर उस बच्चे को यहां ले आओ। तुम्हारे लौटने पर ही हम इस मामले का न्याय करेंगे।
सिपाही मंदिर का स्थल जानता था। Birbal की आज्ञा होते ही वो उस ब्राह्मण के साथ मंदिर की ओर गया। ब्राह्मण के उपवस्त्र की झोली बनाकर उसमें मूर्छित बालक को उठाकर वो वापस लौटे। रास्ते में चलते चलते उसने सिपाही से कहा,
अरे चोर, वास्तव में दीवार तुमने तोड़ी, चोरी भी तुम ही कर रहे थे, और फिर भी समय आने पर तुमने कहा कि चोरी मैंने की है।
भूदेव, आपकी बात सही है, पर मैं उस संदूक में भरे गहनों का आधा हिस्सा देने को तैयार था ना, पर आपने मेरी बात ही नहीं सुनी, तो भुगतो अब अपने प्रामाणिकता का फल।
बोलते बोलते दोनों उस बच्चे को लेकर दरबार तक पहुंचे। बच्चे के पिता ने उस बच्चे को एक जगह सुलाया और वो भी वहीं बैठ गया। अब Birbal ने फिर एक बार इन दोनों को सवाल पूछा।
सच सच बताओ, तुम दोनों में से चोरी किसने की है?
इसने। जहां अपना, मैं इस राज्य का सिपाही हूं, रक्षा करना मेरा काम है, मैं कैसे चोरी कर सकता हूं?
हे रक्षक, असली चोर तुम ही हो। मैंने तुम्हारी सारी बातें सुनी है। दीवार तोड़कर गहनों की संदूक लेकर तुम ही भाग रहे थे।
असली चोर का पता चलने पर सारा दरबार अचंभे में पड़ गया। Birbal ने तुरंत ही उस सिपाही को कारावास की सजा सुनाई और उस ब्राह्मण को निर्दोष जाहिर किया। अकबर से रहा न गया, उसने दूसरे सिपाही से पूछा,
क्यों भाई, तुम्हारा बेटा तो बेहोश हो गया था ना?
कैसी बेहोशी जहांपना, ये तो चोर की खोज करने के लिए Birbal जी ने मेरे बेटे को वहां सुलाकर ऐसा नाटक करने कहा।
ये सुनकर बादशाह Birbal पर स्तुति सुमन बरसाने लगे और Birbal से जलने वाले जलते ही रह गए। कभी-कभी अकबर बादशाह को Birbal ki chaturai की परीक्षा लेने का दिल होता रहता था। ऐसे ही एक दिन Birbal को अपनी ओर आते हुए देखकर अकबर बीमारी का नाटक करने लगे।
अब तो मेरे लिए जीना मुश्किल होता चला जा रहा है।
हुजूर, क्या हो रहा है आपको? कोई परेशानी है क्या?
अल्लाह, जल्द से जल्द मुझे छुड़ा लो। नहीं चाहिए ऐसी यातना।
क्या हो रहा है हुजूर? आप ऐसी बातें क्यों कर रहे हैं?
आ, अरे बाबा, सुबह से सीने में बेहद दर्द हो रहा है। ओ माँ, और और कमजोरी भी बहुत ही लगती है।
ओ हो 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 हो, ठहरिए ठहरिए, मैं अभी हकीम को लेकर आता हूं।
आ, अरे वो तो सुबह ही आकर गए।
अच्छा, तो उनकी औषधि का कोई असर नहीं हो रहा है क्या?
नहीं।
ऐसा है तो दूसरे हकीम को लेकर आता हूं मैं।
औषधि का असर होने के लिए औषधि तो मिलनी चाहिए ना।
क्या औषधि नहीं मिल रही है?
नहीं।
अजी तो फिर किसी दूसरे राज्य से ले आते हैं, कहीं ना कहीं तो मिलेगी ही ना।
मिलेगी या नहीं कौन जानता है। अल्लाह, उठा लो मुझे, जल्दी उठा लो। आ,
जहां पनाह, जहां पनाह, इस तरह हिम्मत मत हारिए आप। मैं औषधि लेकर आता हूं, बताइए कौन सी औषधि लानी है?
आ, आ, हकीम ने मुझे महीने भर के लिए बैल का दूध पीने को कहा है।
हाँ हाँ बोलिए।
हाँ, बैल का दूध।
बैल के दूध की बात सुनते ही बादशाह अपना मजाक उड़ा रहे हैं, ये बात Birbal समझ गया। कुछ समझ में नहीं आया है ऐसा दिखाते हुए Birbal बोला।
बस इतनी सी बात है जहांपनाह, दो दिन का समय दीजिए।
आ, आ,
अपने राज्य में बहुत सारे बैल हैं, उसमें से कोई एक तो दूध देता ही होगा ना।
आ,
मैं आपको दो दिन में लाकर देता हूं बैल का दूध।
आ, ठीक है, तब तक रखता हूँ धैर्य। ओ माँ, अल्लाह। आ, आ, आ।
राजा को आश्वासन देकर घर पहुंचकर Birbal सोचने लगा। Birbal का चिंताग्रस्त चेहरा उसकी बेटी तेजस्विनी ने देखा। उसने Birbal से चिंता का कारण पूछा। तब बादशाह द्वारा दी गई नई जिम्मेदारी के बारे में Birbal ने तेजस्विनी को बताया। तभी तेजस्विनी बोली,
तो आपको इस बार कोई तरकीब नहीं सूझ रही है क्या? चाहो तो मैं कोई तरकीब बताऊं आपको? मतलब उनको क्या जवाब देना है वो?
हम्म, तरकीब तो मिली है, पर उसके लिए मुझे तुम्हारी मदद की आवश्यकता है।
हम्म।
और उस काम के बारे में तुम्हें कैसे कहूं वो सोच रहा हूं मैं।
अरे कोई भी काम बताइए मुझे, मैं अवश्य आपकी मदद करूँगी। आपकी मदद करना मुझे अच्छा लगेगा।
ठीक है, तो फिर सुनो।
सरकार, बाहर एक स्त्री आपसे मिलना चाहती है। वो आपको कोई खुशखबर देना चाहती है।
ठीक है, उसे अंदर भेजो।
हुजूर, लीजिए ये लड्डू। और आज Birbal जी कहीं दिखाई नहीं दे रहे, कहाँ हैं वो?
बाहर गाँव गए।
ठीक है, जाने दीजिए।
हे बालिके, कौन हो तुम और ये लड्डू क्यों बांट रही हो?
अ, सरकार, अ, हमारे घर में इस बार खुशखबरी है।
हम्म, खुशखबरी यानी?
<laughs> इश जी, मैं मैं आठ दिन में माँ बनने वाली हूँ।
आठ दिन में माँ? पर तुम्हें देखकर तो ऐसा नहीं लगता है।
यही तो खास बात है, इसीलिए तो मैं आज ही लड्डू बांट रही हूँ।
सुनो तुम, ये क्या बात है वो साफ साफ बताओ।
जहाँपनाह, मैं आठ दिनों में माँ बनने वाली हूँ, पर हमारी संतान को जन्म मैं नहीं, मेरे पति देने वाले हैं।
क्या?
जी, हमारी संतान उन्हीं के पेट में पल रही है।
क्या हमें बेवकूफ समझ रही हो? तुम जो भी कहो वो हमें मान लेना चाहिए। पुरुष कभी गर्भ धारण कर सकता है क्या?
क्या पता हुजूर, अब तक मेरी शादी कहाँ हुई है? आपने कभी गर्भ धारण किया है क्या?
हाँ?
अ, सरकार, अगर आपको विश्वास ना हो तो मैं उनको अभी बुला लेती हूँ, वो बाहर ही खड़े हैं।
आ, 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 आ,
मुमकिन है इस दुनिया में?
देखिए जहाँपनाह, मेरे पति अब आठ दिनों में जन्म देने वाले हैं। अब तो मान रहे हैं ना आप?
पर यह कैसे मुमकिन है? इस दुनिया में कभी पुरुष जन्म देता है क्या?
आ, क्यों नहीं सरकार? अपने राज्य में अगर बैल दूध दे सकता है तो पुरुष भी गर्भ धारण कर सकता है।
हम्म। <laughs> वाह Birbal, तुम्हारे ऐसे जबरदस्त जवाब से हम खुश हैं। ये लो सौ मोहरों का इनाम।
सरकार, ये इनाम बांट दीजिए, क्योंकि इसमें इसकी भूमिका भी बड़ी है।
हम्म। हाँ? हाँ, पर कौन है ये?
मैं Birbal जी की पुत्री हूँ सरकार, तेजस्विनी।
अच्छा, ये लो तुम्हारा इनाम।
हम्म, और ये है हमारी संतान। <laughs>
<laughs>